नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra mishra में। तुलसी के नीचे बाँध दें ये चीज, हो जाओगे मालामाल। दोस्तों, तुलसी तो सब लगाते हैं, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं। इसलिए तुलसी के नीचे बांधे ये चीज, माँ तुलसी का मिलता है ढेर सारा आशीर्वाद। माता लक्ष्मी होती हैं आकर्षित, घर में नहीं आते कष्ट। दोस्तों, तुलसी का पौधा अगर आपके घर में लगा है तो ये आपको परिवार के लिए, आपके परिवार के लिए बहुत ही लाभकारी है। तुलसी के पौधे में देवी लक्ष्मी जी का निवास माना जाता है और नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजन करने से लाभ अवश्य मिलता है। वेद पुराण में विस्तार पूर्वक बताया गया है, लेकिन इसी के साथ ही क्या आप जानते हैं कि तुलसी के नीचे ये चीज बांधने पर माँ तुलसी का मिलता है आशीर्वाद और माता लक्ष्मी जी की भी कृपा बरसती है। आपको वो सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं। लेकिन तुलसी के नीचे ये चीज बांधना भी है जरूरी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी आध्यात्मिक जानकारी हमेशा आपको प्राप्त होती रहे। और माता तुलसी के लिए एक लाइक तो बनता है, साथ ही वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करिए। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी माता को देवी लक्ष्मी जी के समान ही पूजनीय माना जाता है। भगवान विष्णु जी की पत्नी वृंदा मानकर देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह करवाने की भी हमारे यहाँ परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है, उस घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे जरूरी माना जाता है, क्योंकि इनके बिना पूजन अपूर्ण मानी जाती है। इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा जरूर होता है। अगर आपके घर में भी तुलसी है तो सुख शांति और समृद्धि के लिए तुलसी माँ को लाल चुनरी अवश्य चढ़ाना चाहिए। लाल चुनरी ना हो तो आप उनके नीचे यानी कि लाल जो कलावा वाला धागा है उसे जरूर आप बांध दें। अक्सर लोग जाने अनजाने में कई गलतियां करते हैं। वो लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं लेकिन माता रानी को चुनरी नहीं उड़ाते, जिसके कारण उन्हें फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। हमेशा याद रहे, माता रानी को चुनरी अवश्य चढ़ाना चाहिए। तुलसी न केवल एक पौधा है बल्कि ये हमारी माँ है। आपको बता दें कि तुलसी को चुनरी ओढ़ा कर रखा जाता है, लेकिन इस बात का ध्यान खास लोग ही रखते हैं। कई लोग ये गलतियां करते हैं। तुलसी की चुनरी काफ़ी पुरानी हो जाती है, वह फट जाती है, लेकिन एकादशी या फिर अन्य कोई शुभ दिवस पर तुलसी की चुनरी लोग बदल देते हैं। लेकिन आपको न केवल त्योहारों पर चुनरी बदलना चाहिए, आपको न केवल त्योहारों पर चुनरी बदलना चाहिए, बल्कि साफ़ सुथरी चुनरी माँ तुलसी को हमेशा ओढ़ाए रखना चाहिए। बगैर चुनरी के माँ अच्छी नहीं लगती, माँ तुलसी नाराज़ होती है। और अगर आपके पास चुनरी नहीं ला सकते किसी कारणवश तो लाल धागा जो होता है कलावा, जो हम पूजा पाठ में यूज़ करते हैं, लाल कलावा धागा भी आप तुलसी के नीचे ज़रूर आप बाँध दें, तुलसी के पेड़ में नीचे बाँध दें और आपको अनेक फलों की प्राप्ति होगी। माता तुलसी जी आपसे प्रसन्न हो जाएँगी। लेकिन अगर आप पुरानी फटी पुरानी किसी भी दिन अगर आप बांधते हैं, जैसे कि तो माता तुलसी नाराज़ भी होती हैं और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। तुलसी में कई दिव्य शक्तियाँ विराजमान है। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं तो उन्हें कभी कष्ट नहीं आते। स्वर्ग की प्राप्ति होती है, माँ प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, अगर आपके पास चुनरी नहीं है तो माँ तुलसी को आप लाल धागा भी आप बाँध सकते हैं। लाल कलावा धागा, खाली पौधा कभी घर में ना लगाएँ, इससे तुलसी माँ नाराज़ होती हैं और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। दोस्तों, तुलसी के पास आपको कड़वे बोल नहीं बोलना चाहिए। इसके आसपास आपको जूते चप्पल, झाड़ू पोछा, यानी कि झाड़ू, जूते चप्पल भी नहीं उतारना चाहिए, झाड़ू पोछा रखना भी यानी कि इनके पास पाप माना जाता है, इसलिए इनके पास ये चीज़ें गंदगी बिल्कुल भी ना रखें। तुलसी के आसपास गंदगी नहीं रखनी चाहिए। तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। तुलसी में अन्य कोई पौधा नहीं लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा जहाँ भी हो वहाँ पर सदैव साफ़ सफ़ाई होना चाहिए। तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाना चाहिए। तुलसी का पत्ता नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए। माँ क्रोधित होती है। तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाएँ तो उन्हें कूड़े में नहीं डालना चाहिए। पानी या फिर किसी मिट्टी में दबा देना चाहिए। तुलसी का पत्ता रविवार को नहीं तोड़ना चाहिए और ना ही रविवार को पूजा करनी चाहिए। तुलसी की सुबह शाम पूजा करनी चाहिए, एक दीपक जलाना चाहिए और शाम के वक्त दीपक ज़रूर जलाना चाहिए। दोस्तों, तुलसी के पेड़ के नीचे यानी तुलसी के नीचे आपको काले धागे, ये लाल धागे जो कलावा होता है, लाल धागा जो हम पूजा पाठ में अपने हाथों में बांधते हैं, लाल कलावा धागा, उसे ज़रूर आप बाँध दें तो माता तुलसी की और माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों, अगर आप सच्चे दिल से माँ तुलसी जी को अपने घर में बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें, जय माँ तुलसी, जय माँ लक्ष्मी। आपका स्वागत है हमारे घर में माँ आने के लिए। और माँ के लिए एक लाइक तो बनता है, साथ ही वीडियो को सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जय माता तुलसी, जय माँ लक्ष्मी।